रुख कर लेते हैं लखनऊ का, जहां पर R9TV की खबर का बड़ा असर देखने को मिला है। दरअसल 181 सेवा के कर्मचारियों को वेतन नहीं मिला था और अब बकाया वेतन उन्हें मिलेगा। तो राज्य कर्मचारी संयुक्त परिषद के अध्यक्ष ने इसको लेकर आदेश जारी किए हैं। वेतन भुगतान के लिए आदेशों को जारी किया, जहां 5 जून 2019 से कर्मचारियों को उनकी सैलरी नहीं मिली थी। सभी कर्मचारियों को नौकरी से निकाल दिया गया था और सैलरी नहीं मिलने से एक कर्मचारी ने खुदकुशी भी की थी। तो खबर दिखाने के बाद शासन ने संज्ञान लिया। महिला हेल्पलाइन 181 पहले की तरह अब चलती रहेगी। तो R9TV ने इस खबर को प्रमुखता से दिखाया था और उसके बाद अब सैलरी नहीं मिलने पर जो कर्मचारी हड़ताल पर थे अब वो यहां पर खुश है क्योंकि उन्हें उनकी रकम मिल पाएगी। अरुण चतुर्वेदी हमारे साथ हमारे सहयोगी जुड़ गए हैं। अरुण, एक बार फिर से R9TV की खबर का असर हुआ है। 181 के जो कर्मचारी थे, काफी वक्त हो गया, यानी कि हम कह लें कि पूरा साल यहां पर बीत गया, आ, उनको अपना जो मेहनताना था वो नहीं मिल पा रहा था, लेकिन अब यहां संज्ञान लिया गया अधिकारियों के जरिए और जल्द ही उन्हें उनका जो मेहनताना था वो मिल पाएगा।
जी देखिए, मैं आपको बता दूं कि जो राज्य कर्मचारी संयुक्त आदेश जारी किया है कि जो जीविके से जो एक सौ इक्यासी महिला कर्मचारी थी, साढ़े तीन सौ के लमसम कर्मचारी थी जो धरना दे रही थी, उनको तेरह महीने से वेतन नहीं मिला था और जब वेतन एक साल से टरकाया जा रहा था, जब उन्होंने वेतन की ज्यादा दबाव दिया मुख्यमंत्री से लेकर या महिला कर्मचारी विभाग तक उन्होंने इसका जो है।
हम्म
इसके लिए उन्होंने यहाँ पर धरना प्रदर्शन किया।
हम्म
R9TV ने प्रमुखता से खबर दिखाई। इसके बाद पूरे मामले को संज्ञान लिया गया है और तत्काल जो है जो राज्य संयुक्त अध्यक्ष ने जो है लेटर जारी किया है कि इन सभी को जो है वेतन दिया जाए जो एक साल से इनका बकाया राशि है। और इसके बाद 112 की तरह जिस तरह से इसको सामंजस्य बनाकर 112 की तरह सभी को जोड़ा जाए और जोड़ के इसकी सेवा जो है पूरी तरह से चालू की जाए।
हम्म
तो जिस हिसाब से R9TV ने खबर दिखाई, इसके बाद।
अरुण, अभी तक कोई जानकारी कि कब तक मिल पाएगा वेतन, क्योंकि पहले ही एक साल से ज्यादा का इंतजार किया है। अब आदेश तो हालांकि जारी कर दिए गए, लेकिन उसमें कितना वक्त लगेगा?
देखिए, शासनादेश में यह भी लिखा है कि राखी के पहले ही, यानी रक्षाबंधन के पहले ही इनको वेतन दे दिया जाए, तो कहीं ना कहीं सरकार ने भी जो है इनकी एक राखी को सौगात दी है कि जो इनका वेतन मिला है और रक्षाबंधन के पहले ही सभी लोगों को साढ़े तीन सौ कर्मचारियों का वेतन दिया जाएगा।
हम्म
तो जिस तरह से इन्होंने धरना प्रदर्शन किया था, एक ने उन्नाव की कर्मचारी थी जिन्होंने ट्रेन के आगे कूद के आत्महत्या कर ली थी, इन सभी सौ साढ़े तीन सौ कर्मचारियों ने धरना दिया। तो R9TV ने खबर दिखाई तो शासन ने संज्ञान लिया और लगातार अब इनकी पहले की तरह नौकरी भी जारी रहेगी और इनकी जो भुगतान है एक साल से नहीं मिला वो भी उनको जल्द से जल्द रक्षाबंधन के पहले दिया जाएगा। जी ऋतु।
जिस तरह का नुकसान अरुण इस एक साल में हुआ है, जैसा कि पहले नौकरी से भी निकाला गया था, हालांकि अब इन आदेशों की जारी होने के बाद फिर से जो सुचारू रूप से चीजें चलती थी वो यहाँ पर चल पाएंगी, लेकिन नुकसान की क्या भरपाई हो पाएगी जो अब तक हुआ है?
जी देखिए, मैं आपको बता दूं कि जो अध्यक्ष हैं राज्य कर्मचारी संयुक्त, उन्होंने आदेश भी दिया है कि पूरे मामले की जांच की जाएगी कि आखिर किसकी तरफ से लापरवाही बरती गई है, आखिर इनको इतने दिन तक वेतन, एक साल से वेतन क्यों नहीं दिया गया था, आखिर क्यों उनको धरना प्रदर्शन इस कोरोना काल में करना पड़ा, इस, इनको मांगना पड़ा और एक महिला कर्मचारी ने आत्महत्या की।
हम्म।
पूरी तरह से मांग की जा रही है। वहीं कर्मचारियों का कहना है कि जिन्होंने आत्महत्या की है उनको जो, उनको परिवार को जो है कुछ राहत दी जाए, क्योंकि उनकी पांच साल की बेटी है और उनके जो पति है वो को, कोई भी बेरोजगार है।
जी।
तो इन लोगों ने कहा है कि सरकार से ये भी मांग की है कि उनको भी कुछ आश्रित किया जाए, उनको भी कुछ पहुंचाया जाए, राशन राहत सामग्री दी जाए।
हम्म।
तो इस तरह की लगातार जो धरना प्रदर्शन कर रहे थे, लगातार मांग कर रहे थे, तो कहीं ना कहीं जो प्रमुखता से खबर दिखाई R9TV ने उसका असर हुआ है और पूरी मामले की जांच बैठा दी गई है कि जो भी कर्मचारी और अधिकारी इसमें लापरवाही बरती जाएगी उसके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी।
हम्म।
क्योंकि जेवीके जो संस्था है, जिस संस्था से ये काम करती थी साढ़े तीन सौ कर्मचारी, आखिर इतनी देर तक इनको, इतने सालों तक इनको सैलरी क्यों नहीं दी गई, आखिर क्यों अड़चने आ रही थी, क्या कारण था, इस पूरी कारणों की जांच की जा रही है।
जी, जी, बिल्कुल। चल एक राहत तो आखिरकार एक साल बाद मिल गया है, जहां पर आदेश जारी कर दिए गए हैं कि जल्द से जल्द रक्षाबंधन से पहले इनको इनकी जो वेतन है जो काफी सालों से रुका हुआ है, तेरह महीने लगभग का वक्त बीत गया है, तो इनको जल्द मिल पाएगी। धन्यवाद आपका अरुण, हमारे साथ जुड़ने के लिए।